नमस्कार दोस्तों, ये है Hero की Maestro Edge 125 BS6 2020 model. आज मैं इसका रिव्यू करने वाला हूँ। Bs6 आने के बाद इसमें क्या क्या नए बदलाव हुए हैं, Mileage कितना देती है, ऑन रोड प्राइस कितना है। तो दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करता हूँ। इसके वाइजर और हेडलाइट में आपको ज़्यादा कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। इसके वाइजर पर आपको 125 का स्टिकर मिल जाता है, Hero का 3D में लोगो मिल जाता है, नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है नॉर्मल बल्ब के साथ, दो साइड मिरर मिल जाते हैं यूनिक एंड प्रीमियम डिज़ाइन में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं इस पर। और इसके एप्रन पे आपको जो है एलईडी लाइट्स मिल जाती हैं नेम प्लेट के नीचे। यहाँ पे आपको जो है दो लॉन्गेट टाइप के जो है इंडिकेटर मिल जाते हैं, जिसमें आपको नॉर्मल बल्ब दिए गए हैं, इसमें आपको डीआरएल्स नहीं मिलती हैं। इसके साथ ही Maestro Edge की यहाँ पे आपको जो है स्टिकर की फॉर्म में बैचिंग मिल जाती है। इसके एप्रन पे आपको जो है थोड़ी सी डिज़ाइन यहाँ भी आपको मिल जाती है। इसके मडगार्ड की बात करें तो यहाँ पे आपको जो है एक यूनिक एंड प्रीमियम डिज़ाइन का आपको यहाँ पे जो है मडगार्ड मिल जाता है। आईबीएस का लोगो इस पर मिलता है। इसके राइट हैंड साइड में आप देख सकते हो I three S का यहाँ पे आपको लोगो मिल जाता है। इसमें आपको I three S technology system लगा हुआ है। इसके साथ ही दूसरी साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो इसके यहाँ पे आपको programmed F I fuel injection system, ये स्कूटर इसमें आपको पहले से ज़्यादा एक्सीलरेशन और पहले से ज़्यादा दस परसेंट Mileage मिलने वाला है। यहाँ इसके लेग स्पेस एरिया की बात करूँ तो बहुत अच्छा खासा लेग स्पेस एरिया मिल जाता है कुछ सामान कैरी करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सामान को लटकाने के लिए जो है दो हुक दिए गए हैं दोनों साइड में। इसके साथ ही बात करूँ इसके ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर तो 155 mm इसका ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है दोस्तों। तो ओवरऑल इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और बहुत ही ज़्यादा प्यारा कलर आपको इसमें लग रहा है। इसकी डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी दी गई है। Maestro Edge 125 की यहाँ पे आपको जो है सिल्वर फिनिश में बैचिंग दी गई है, लोगो दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसके टेल लाइट के साइड में ऊपर की साइड यहाँ पे आपको जो है ग्रैब रेल दी गई है ब्लैक फिनिश में। आ, ये जो है मेटल की है, इसमें आपको जो है कुशनिंग अच्छी दी गई है। इसकी सीट में आपको जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी की सीट लगाई गई है। इसके साथ ही इसके टेल लाइट पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको जो है नॉर्मल बल्ब के साथ इंडिकेटर दिए गए हैं, एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग दी गई है। इसके साथ ही इसमें आपको जो है टेल लाइट में आपको जो है एलईडी बल्ब दिए गए हैं अंदर की साइड में, यहाँ पे आप देख सकते हो। नीचे की साइड में भी आप देख सकते हो यहाँ पे आपको जो है रिफ्लेक्टर दिया गया है, कुछ इस टाइप से इसका जो है मडगार्ड दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से। यहाँ पे भी आपको जो है Maestro Edge 125 की सिल्वर फिनिश में मैचिंग दी गई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। इसके एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको जो है एक ब्लैक फिनिश में आपको जो है एग्जॉस्ट इसका मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। सेपरेट राउंड टाइप की आपको जो है यहाँ भी आपको एक प्लेट मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक बनाती है इसके लुक को लेकर। आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं मेटल के फॉर्म में। और चलते हैं अब इसके मीटर कंसोल की तरफ। तो सबसे पहले मैं इसकी चाबी को ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो I three S की इंडिकेशन लाइट यहाँ पे आपको जल चुकी है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको जो है left and right hand indication light, यहाँ पे आपको जो है माल फंक्शन लाइट, इंजन की आ, कोई भी डिफ़ॉल्ट होता है तो ये ब्लिंक करने लगती है। यहाँ पे आपको जो है साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट यहाँ पे आपको दी गई है। यहाँ पे आपको low beam high beam indication light, यहाँ पे आपको 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड दी गई है। इकोनॉमी जोन दिया गया है ज़्यादा Mileage पाने के लिए। यहाँ पे आपको जो है ट्रिप को एडजस्ट करने के लिए बटन दी गई है, डिजिटल मीटर दिया गया है। इसमें आपको पेट्रोल की इंडिकेशन लाइट, यहाँ पे आपको ट्रिप और किलोमीटर सब कुछ इसमें आपको दिया गया है। यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। इसके ठीक दूसरी साइड में यहाँ पे आपको जो है I three S का स्विच यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके नीचे आपको जो है इलेक्ट्रिक स्टार्ट का यहाँ पे आपको स्विच दिया गया है। यहाँ पे आपको जो है low beam high beam plus एक ही बटन में आपको जो है इसी में आपको पासिंग लाइट का स्विच दोनों एक ही में मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है left and right hand indication switch, यहाँ पे आपको जो हॉर्न दिया गया है दोस्तों। अब यहाँ पे आप इसके साइड मिरर को देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अब बात करूँ मैं इसके की इंसर्ट पॉइंट को लेकर, तो आप इसकी मेन की से ही पीछे वाला जो फ्यूल कैप होता है और पीछे वाली जो सीट होती है, आप इसको डायरेक्टली यहीं से आ, आ, ओपन कर सकते हो। जैसा कि आप दोस्तों देख सकते हो, इसमें आप अगर डायरेक्टली चाबी को ऑन करते हो, ऑन करने के बाद आपको प्रेस करके राइट में मूव करना है। मूव करने के बाद आपका जो फ्यूल कैप है वो डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। तो मैं आपको करके बता देता हूँ। आपने चाबी लगा दी, चाबी को लगाने के बाद आपको प्रेस करने के बाद डायरेक्टली इसको राइट टर्न में मूव करना है। तो आप देख सकते हो इसका जो फ्यूल कैप है वो ओपन हो चुका है। इसके साथ ही अब मैं आपको इसकी जो सीट है, बूट स्पेस एरिया होता है, उसको जो है ओपन करके बता देता हूँ। आपको इसमें प्रेस नहीं करना है, डायरेक्टली जो है लेफ्ट में टर्न करना है। टर्न करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो बूट स्पेस ओपन हो जाता है। एक अच्छा खासा इसमें आपको जो है बूट स्पेस एरिया मिल जाता है। यहाँ पे आपको एलईडी लाइट मिल जाती है नाइट के लिए, वो जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे आपको जो है मोबाइल की सॉकेट मिल जाती है। यहाँ से आप मोबाइल को जो है डेटा केबल लगाकर डायरेक्टली चार्ज कर सकते हो मोबाइल को। बहुत अच्छा ऑप्शन दिया गया है इसमें दोस्तों। तो इसके नीचे की साइड में तो यहाँ पे आपको आईबीएस का लोगो मिल जाता है। मडगार्ड पे आपका जो है रिफ्लेक्टर मिल जाता है, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं ब्लैक फिनिश में। यहाँ पे आपको टीवीएस कंपनी के टायर मिल जाते हैं ट्यूबलेस, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। इसमें आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, दोनों ब्रेक इसमें आपको जो है एक साथ काम करती हैं। इसमें आपको जो है ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। इसमें आपको जो है डिस्क और ड्रम दोनों ब्रेक ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाते हैं दोनों वेरिएंट में। और यहाँ पे पीछे की साइड में भी आपको जो है ड्रम ब्रेक मिल जाती हैं, टीवीएस कंपनी के टायर मिल जाते हैं, 130 mm की जो है ड्रम ब्रेक मिल जाती है। ब्लैक फिनिश में आपको जो है इसका इंजन मिल जाता है। और पावर को लेकर तो इसमें आपको 125 सीसी का air cooled four stroke single cylinder का इंजन मिलता है। इसकी जो मैक्सिमम पावर है वो है 9.12 PS at 7000 RPM पे। इसका जो मैक्सिमम टॉर्क है वो है 10.4 न्यूटन मीटर एट 5500 आरपीएम पे। इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो है आपको 5.5 लीटर। अगर Mileage की बात करूँ तो इसमें आपको जो है 55 से पैंसठ किलोमीटर पर लीटर का Mileage मिल जाता है आराम से, क्योंकि इसमें जो है फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम लगा हुआ है, कार्बोरेटर को हटा दिया गया है। तो Mileage के मामले में आपको 10 परसेंट ज़्यादा Mileage मिलने वाला है पहले से। करूँ इसके वेरिएंट को लेकर और on road price Mathura UP को लेकर, तो ये आपको दो वेरिएंट में मिलती है, ड्रम ब्रेक और डिस्क ब्रेक। अगर आप इसको ड्रम ब्रेक BS6 में लेते हो तो ये आपको बयासी हज़ार छः सौ दो रुपये की मिल जाएगी। अगर आप इसको डिस्क ब्रेक BS6 में लेते हो तो ये आपको पिचासी हज़ार चौंसठ रुपये की ऑन रोड मिल जाएगी। तो अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में अपने सिटी का on road price Hero Maestro 125 का पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अगर आप दोस्तों इसको एक अगस्त 2020 से पहले अगर आप इसको परचेज करते हो तो आपको जो है फ्रेंड्स ऑटोमोबाइल्स राया मथुरा की तरफ से एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके मन में कोई डाउट है या कोई सवाल है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो दोस्तों इस DEVMTR चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साथ ही साथ दोस्तों प्रेस कर देना बेल आइकन को, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए आपके पास। Thank you दोस्तों।